आज की वीडियो में आप लोग को बता हूँगी कि हम अपने हेड फॉल को कैसे डीज़ कर सकते हैं और अपने हेर को कैसे थिक बना सकते हैं स्ट्रॉंक बना सकते हैं एक बहुत ही कॉमन प्रोभलेम डेखनी को मिलता है आज इंब भोथ मैं और नंग Circle quin में से कुछ है किंग, स्ट्रेस, जेलेटिक, हार्मोनिल इंबैलन्स और थाइरॉज लेकिन अगर हमने हमारे हेर का प्रॉपर केर किया तो हम हमारे हेर फॉल को ट्रीट कर सकते हैं आज मैं आप लोगों को एक मैजिकल ट्रीटमेंट बताऊंगी जिसको यूस करने से आपके हेर फॉल बहुत कम हो जाएंगे आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती है कि आप लोग प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए इस मैजिकल ओयल को बनाने के लिए हमें सबसे पहले जाए सरसो का तिल कच्छी घनी प्यॉर मस्टर्ड ओयल इसके बाद हमें चाहिए मेथी आमला मैंने आमला यानि की इंडियन गूस्पेरी को पहने से ही सुखा के रखा था धूप में तो कच्छा भी ले सकते हो फिर नी कि दालेंगे तनलों पंक के पत्तीं more अच्छे अरुष के बाद हम इसमें आमला अलडा हुआ है है हो اور अच्छे से बायर कर लेंगे पाच से साथ मिनिट तक अच्छी से इसको स्टेयर करना है और जब उबाल आजाए और तील में जब उबाल आजाए देखिए मेरा तील एकदम से बॉयल हो गया है सारी चीज़े अच्छी से ऑई एकदम तेयार है अब मैं इसको बंद कर दोंगे अब हमारा ये मैजिकल ओल ठंडा हो है और अब मैं इसको एक कंटीनर में स्टोर करके रखोंगी इस आइल को आप हर रोज रात को सोने से पहले अपने हेर एंड स्कैल्प पे मसाज करके सो जाए और सुभे भी माइल शैंपू से अपने हैर इसको वर्ष कर लीजिए और आप बहुत ही अच्छा रिजल्ट चाहिए पेयाज यानि के ओनियन का जूस ओनियन में सलफर होता है जो हमारे हेर को रीग्रोथ करने में हेल्प करता है और हमारे को बूस्ट करता है दूसरा इंग्रीडियेंट जो हमें चाहिए वह है पोकोनेट ओयल पोकोनेट ओयल में प्रोटीन होता है और यह हमारे हेर क यानकि गंजापन को दूर करने में बहुत ही ज्यादा हेलपफुल है अब हम इन तीनों को एक साथ मिक्स करेंगे और ये हमारा मार्क्स रेडी है एक से दो गंटे तक हमारे हेर्स एन स्केल्ब पे लगांके रखना है और उसके बाद कोई भी माईल शैम्पू से धो लेना है इस मास्क को हमें हफते में एक से दो बार लगाना है I hope आप लोगों को मेरा आज का ये वीडियो अच्छा लगा and if yes, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए comment section में जाके मुझे बताये कि आप लोग आगे और पॉन से वीडियो देखना चाहते हो and I would love to do that for you guys और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मैं आप से मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए stay healthy, stay healthy, take care, bye